Hello friends, myself Dr Sunil Tanvar, consultant ENT and rhinoplasty surgeon. दोस्तों, ENT video series awareness series में आज हम जानेंगे क्या है सफ़ेद दाग जो कान के पर्दे में, क्या है टिम्पेनोस्क्लेरोसिस जिसके कारण जो है हमारे को बहुत बार जो है आर्मी एस्पिरेंट के जो है रेफ़र कर दिया जाता है। बट दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले दिए गए बेल आइकॉन को प्रेस करना एंड ऑब्वियसली यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, जिससे आने वाले अनेक उपयोगी रिलेटेड वीडियोज़, ENT से रिलेटेड वीडियोज़ का नोटिफिकेशन आपको समय समय पे मिलता रहे। दोस्तों, आपने देखा होगा, आपने सुना होगा कि हमारे जो घर में या कोई रिलेटिव में या कोई फ्रेंड्स में अगर किसी के जो है आर्मी में जो है वो भर्ती होने के गया और उसको वहाँ पे रेफ़र कर दिया, रेफ़र में उन्होंने लिखा है white patch on the tympanic membrane. So usually ये क्या है, रेफ़र पॉइंट है। दोस्तों, आर्मी की अगर हम बात करते हैं तो यूजुअली यूजुअली ENT में दो जो कान जो है उसमें कान के कारण जो उसका रेफ़र बनाया जाता है वो कान के पर्दे में या तो होल हो या जो है कान के अंदर जो है पर्दे के अंदर पर्दा तो सही है बट उसमें वाइट पैचेज हैं, सफ़ेद दाग जिसको हम बोलते हैं, उसके कारण रेफ़र किया जाता है। दोस्तों, हम जानेंगे सबसे पहले क्या है ये सफ़ेद दाग। दोस्तों, जो हमारा कान जो का जो पर्दा है, जो हमारा कान का पर्दा जो हमारे आउटर ईयर और जो मिडल ईयर को जो सेपरेट करता है, तो एक पतली सी टिश्यू की लेयर होती है जिसको हम पर्दा बोलते हैं, ईयर ड्रम बोलते हैं, टिम्पेनिक मेम्ब्रेन बोलते हैं। दोस्तों, ये जो टिम्पेनिक मेम्ब्रेन है इसका जो निर्माण है, अगर इसकी संरचना पे अगर हम ध्यान दें तो ये तीन लेयर से बनता है, आउटर, इनर और मिडल। सो दोस्तों, जो ये मिडल वाली लेयर है जिसके अंदर बहुत बार कैल्शियम जमा होने से जो बाहर से जब हम पर्दे को देखते हैं तो ये सफ़ेद सफ़ेद ये जो कैल्शियम जो है वो बहुत बार एक धब्बे के रूप में दिखता है, बहुत बार पूरा टिम्पेनिक मेम्ब्रेन या कान के पर्दे में या ईयर ड्रम में हमारे को दिखाई देता है। दोस्तों, अगर हम इसके बात करें इससे हानिकारक इफ़ेक्ट की, तो यूजुअली रूटीन लाइफ में इससे इतना इफ़ेक्ट नहीं होता, बट चूंकि if someone है army aspirant, air force aspirant या जैसे उसको पायलट या एयर होस्टेस या कुछ ऐसा बनना है, तो वहाँ पे जब मेडिकल एग्जामिनेशन होता है तो they refer to that patient. So अब अगर उसको रेफ़र दिया है तो दोस्तों उसका जो ट्रीटमेंट है वो दो तरीके से इसका इलाज होता है। एक होता है कन्वेंशनल ट्रेडिशनल ट्रीटमेंट। उसमें दोस्तों क्या है कि उसको हटाने के लिए कान को पीछे से चीरा लगता है, ओपन किया जाता है और उसको जो है वो हटा के वहाँ पे ग्राफ्ट लगा दिया जाता है। एक नॉर्मल लेमैन के लिए दोस्तों ये ट्रेडिशनल मेथड ठीक है, उसको कोई दिक्कत नहीं है। बट दोस्तों if you are a particularly army aspirant तो आपको ये मेथड्स जो है वो सूटेबल नहीं है, क्योंकि कराने के बाद में आपका जो है वहाँ पे एक स्कार बन जाएगा और उस स्कार के कारण आपको आर्मी में रेफ़र कर दिया जाएगा।
सो दोस्तों, उसके लिए endoscopic ear surgery, endaural technique से ईयर सर्जरी की जाती है, जिसमें कान को पीछे से इंसिजन या चीरा नहीं लगा के अंदर के अंदर एंडोस्कोप से जो हमारे कान के पर्दे की जो संरचना है उसको स्प्लिट करके और वो जो वहाँ पे जो टेम्पेनोस्क्लेरोसिस जो पैच है, जो वाइट पैच है, उसको हटा के वहाँ पे दोस्तों ग्राफ्ट लगा दिया जाता है। और ग्राफ्ट लगाने के बाद वापस उसको वैसा का वैसा रख दिया जाता है। तो उसमें दोस्तों कान के पीछे चीरा नहीं लगने के कारण हमारे को भर्ती में आगे दिक्कत नहीं आती। बट दोस्तों ध्यान रहे कि आज आपने अगर सर्जरी कराई है तो ऐसा नहीं है कि 10 दिन बाद आप जो है वो मेडिकल करा सकते हैं। एटलीस्ट हमें 22 से 25 दिन का टाइम चाहिए होता है, क्योंकि जो नया पर्दा जो हम लगाते हैं उसमें जेल फोम डाल के उसको फिल किया जाता है, उसका ब्लड सर्कुलेशन स्टार्ट होता है। It will take around the 25 days, 20 से 25 दिन के बाद में आप अपना मेडिकल के लायक उसमें हो सकते हो और मेडिकल को पास कर सकते हो। और आप इस टेक्निक से अगर आपने कान का जो सफ़ेद दाग का इलाज कराया है तो अमूमन आपको कहे आर्मी में कोई रेफर नहीं देगा और भर्ती होने से कोई नहीं रोक पाएगा। इसलिए दोस्तों बहुत बार जाने अनजाने में हमें पता नहीं होता और हम पोस्ट ओरल टेक्निक से उसका ठीक करा लिया तो हमारे को भर्ती में प्रॉब्लम आएगी। इसलिए अपने चिकित्सक से जहाँ पे आप इलाज करा रहे हो एटलीस्ट उनको ये बोलना है कि मेरे को आर्मी में रेफर दिया है और मेरे को एंडोस्कोपिक टेक्निक से इस सफ़ेद दाग और टेम्पेनोस्क्लेरोसिस का ट्रीटमेंट कराना है, तो 100% इसका ट्रीटमेंट होता है और आपको जो अपना जो उद्देश्य है उसमें आप जो है वो सफल हो जाओगे। सो दोस्तों, I think this information regarding the white patch, safed daag in tympanic membrane और ear drum is useful for you. You can share this information to your family and friends just to create awareness about the tympanosclerosis और white patch in the ear drum. Thank you.